स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल पे और आज हम डिकोड करेंगे Kane Williamson the batsman को। काफ़ी सुर्खियां बटोर रहा है ये प्लेयर, नए नए रिकॉर्ड बना रहा है, तो उसी की बात होगी। आगे बढ़ने से पहले चैनल सब्सक्राइब कर दे, वीडियो लाइक कर दें और कमेंट ज़रूर करें। तो हाल ही में Kane Williamson ने पूरी कर ली है 32 टेस्ट सेंचुरीज और फैब फोर में अगर हम देखें तो सबसे ज़्यादा सेंचुरीज अब Kane Williamson के पास है। पिछले 7 टेस्ट मैचेस में 7 सेंचुरीज मारी है Kane Williamson ने और इंटरनेट पे काफ़ी मिक्स्ड रिएक्शन आया है इसकी परफॉर्मेंस का, उस पर हम नज़रें डालेंगे। Kane Williamson 700 in last 7 test, ये अपने आप में एक रिकॉर्ड है। Fewest innings to 32 centuries, Kane Williamson on top of everyone, #NZ versus SA। तो ये एक काफ़ी इंप्रेसिव रिकॉर्ड है। लास्ट 11 हाफ सेंचुरीज में से 10 कन्वर्ट करी हैं Kane Williamson ने सेंचुरी में, ये एक काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है। लेकिन अब साथ साथ जब किसी प्लेयर की तारीफ होती है तो ट्रोलिंग भी होती है, ये दुनिया का नियम है, रूल है, या फिर हम कहें क्रिकेट फैंस बिल्कुल ट्रोल करते हैं। अब इस पर हम नज़र डालें तो फ्रॉड Kane Williamson 6 2016, 2016 के स्टैट्स है। 2016 Zimbabwe tour 1 century, 2016 South Africa tour 0 centuries, 2016 India tour 0 centuries, 2008 Pakistan tour 1 century, 2019 Sri Lanka tour 0 centuries, 2019 Australia tour 0 centuries. बताने का मतलब ये है इस यूज़र का कि Kane Williamson ने अपनी लास्ट ओवरसीज सेंचुरी, मतलब न्यूजीलैंड से जब बाहर खेल रहा था वो, तो वो मारी थी 2016 में। यार काफ़ी टाइम हो गया, 8 साल हो गए। यानी जितनी भी सेंचुरीज उसके बाद आई हैं सब होम कंडीशंस में आई हैं ऑन न्यूजीलैंड, जहां की कंडीशंस को Kane Williamson अच्छे से समझता है, जानता है। और नीचे हम आ जाते हैं तो Kane Williamson is one of the biggest fraud test cricket has ever seen. Shameless stat padder, #NZ versus South Africa, #India versus England. तो अभिषेक सिंह, जिनकी प्रोफाइल पिक्चर में रोहित शर्मा है, वो कह रहे हैं कि Kane Williamson एक टेस्ट क्रिकेट का फ्रॉड है। ठीक है, मान लेते हैं। <laughs> Kane Williamson 3 centuries to take him to 32 test match centuries against South Africa, see side on fraud watch list, #NZ versus SA। तो तमाम तमाम तरह के ट्वीट्स आ रहे हैं, कुछ तारीफ कर रहे हैं, कुछ क्रिटिसाइज कर रहे हैं। तो हमें और डीप में जाके देखना पड़ेगा कि क्या ये सच में फ्रॉड है या लेजेंड है। तो इस पूरे जो ट्वीट्स हमने देखे उनसे यही इम्प्लाई हो रहा है कि Kane Williamson का घर पे रिकॉर्ड बहुत अच्छा है। अब हम अगर उन प्लेयर्स की लिस्ट देखें जिन्होंने मिनिमम 40 टेस्ट अपने होम कंडीशंस में खेले हैं, वहाँ विलियमसन का एवरेज सबसे ज़्यादा है, 69, ऑलमोस्ट 70 टच करने वाला है। तो इम्प्लाई यही होता है कि होम कंडीशंस में सारे रिकॉर्ड टिक कर रहा है, सेंचुरीज बना रहा है और होम टेस्ट अपनी टीम को जिता रहा है। अब हम कंपेयर करेंगे विलियमसन का away record with Fab Four. Fab Four क्या है? फैब फोर मार्टिन क्रो ने 4 प्लेयर्स के नाम दिए थे on the basis of their test cricket की परफॉर्मेंस कि ये 4 प्लेयर आगे चल के टेस्ट क्रिकेट रूल करेंगे। 2014 में ये फैब फोर बनाया गया था मार्टिन क्रो के द्वारा। ये एक एनालिसिस थी, he was a Legend of New Zealand, काफ़ी अच्छे बैट्समैन थे, अब वो इस दुनिया में नहीं है, पर उनकी जो प्रिडिक्शन थी वो काफ़ी सही गई। उन्होंने 4 प्लेयर्स का नाम लिया था कि ये 4 प्लेयर आने वाले टाइम में टेस्ट क्रिकेट पे रूल करेंगे, Virat Kohli, Steve Smith, Joe Root और Kane williamson. तो हम 2014 से अगर देखें तो 2014 से जो 20 का एरा था वो विराट कोहली और स्टीव स्मिथ ने बहुत अच्छे से डोमिनेट किया। रैंकिंग्स में कभी कोहली नंबर 1 पे आते थे, कभी स्टीव स्मिथ आते थे। उसके बाद इन दोनों की फॉर्म थोड़ी ढल गई और जो रूट आने लगे नंबर 1 रैंकिंग में, फिर Kane williamson आया और अभी रूट और विलियमसन का काफ़ी अच्छा फॉर्म चल रहा है। तो मैं विलियमसन के रिकॉर्ड्स कंपेयर करूंगा बाकी के फैब 4 के मेंबर्स से, away record against the top 4 teams. तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे जो रूट का अवे रिकॉर्ड। SINA यानी साउथ अफ्रीका, इंडिया, न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया में जो रूट ने बनाए हैं 3400 रन अप्रॉक्स और एवरेज 44 का है, 5 सेंचुरीज। विराट कोहली 3500 रन, 43 का एवरेज, 11 हंड्रेड्स, काफ़ी इंप्रेसिव रिकॉर्ड है कोहली और रूट का। अब आ जाते हैं हम स्टीव स्मिथ पे, जो एक क्लास थोड़ा आगे है दोनों बैट्समैन से और ये लेजेंड है ऑफकोर्स। पिछले हम 10-12 साल में देखो तो स्मिथ से अच्छा बैट्समैन टेस्ट में नहीं आया है। स्टीव स्मिथ 3600 रन, 55 का average against South Africa, England, India and New Zealand in their home, यानी अवे कंडीशंस में 55 का एवरेज, 13 हंड्रेड्स, बहुत ही सॉलिड रिकॉर्ड है और लेजेंड है यार। आप हिस्ट्री में भी उठा के देखोगे तो ऐसा रिकॉर्ड, इतना सॉलिड रिकॉर्ड काफ़ी प्लेयर्स का नहीं मिलेगा, एक दो ही होंगे मेरे ख्याल से, सचिन, द्रविड़ और यस जो बिग नेम्स है। अब आ जाते हैं हम Kane williamson के रिकॉर्ड पे against South Africa, England, India and Australia at their home. Kane Williamson 1645 run, 33 का एवरेज, 4 सेंचुरीज सिर्फ, तो काफ़ी वीक रिकॉर्ड है। अगर हम ओवरसीज रिकॉर्ड की बात करें अगेंस्ट टॉप टीम्स, विलियमसन ने रन जाके बनाए हैं, यूएई में बनाए हैं अच्छे रन और मेरे ख्याल से वेस्ट इंडीज़ और जिम्बाब्वे में काफ़ी हाई एवरेज है, लेकिन जब टॉप टीम्स के सामने हम देखते हैं तो काफ़ी लो आ जाता है। तो अगर हम फैब 4 को रैंक करें तो सबसे पहले स्टीव स्मिथ आएंगे, फिर जो रूट और विराट कोहली दोनों सेम ही लेवल पे चल रहे हैं अभी, और लेकिन आगे डिफरेंस आएगा जब 2-3 साल और टेस्ट क्रिकेट खेलेंगे। दोनों के पास काफ़ी टाइम है, ऑल्दो जो रूट के पास ज़्यादा है मेरे ख्याल से, विराट कोहली से छोटे हैं एज में और इंग्लैंड टेस्ट क्रिकेट ज़्यादा खेलती है, तो देखने लायक होगा रिकॉर्ड की आगे चल के कौन किसको ओवरटेक करता है। अभी मैं दोनों को सेम लेवल पे रखूंगा, ज़्यादा फर्क है नहीं एवरेज पे। एक टाइम विराट कोहली आगे चल रहे थे, लेकिन फिर रूट ने काफ़ी अच्छा कवर अप किया और आगे देखते हैं क्या होगा। और लास्ट में आएंगे Kane williamson, जिनका एवरेज 33 का है, लेकिन ये ख़राब नहीं है, 33 का एवरेज ख़राब नहीं है। Kane williamson को अभी आगे और टूर्स मिलने वाले हैं, तो इम्प्रूवमेंट के लिए काफ़ी रूम है, मौका है, क्योंकि ये जितने टूर्स विराट, रूट और स्टीव स्मिथ ने खेले हैं ओवरसीज़, उतने विलियमसन ने नहीं खेले। इंजरीज से भरा हुआ करियर रहा है, तो काफ़ी बार स्किप करने पड़ते हैं ओवरसीज़ टूर, पर फिर भी रिकॉर्ड काफ़ी वीक है, इम्प्रूव कर सकते हैं।
तो अब हम आ जाते हैं इस वीडियो के मेन मुद्दे पे कि क्या Kane Williamson एक लेजेंड है या एक फ्रॉड है। तो मेरे राय में, मेरे ओपिनियन में, the word fraud will be a very harsh term for Kane Williamson. शायद विराट कोहली या स्टीव स्मिथ या जो रूट जितना अच्छा या काबिल टेस्ट बैट्समैन ना हो, लेकिन जब हम बात करते हैं इसके देश की, न्यूजीलैंड की, न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड की, तो New Zealand cricket board financially उतना स्टेबल नहीं है, क्रिकेट का इंफ्रास्ट्रक्चर इनके पास इतना अच्छा नहीं है। आप शायद यकीन नहीं मानेंगे कि इंडिया तो है ही इनसे आगे, Zimbabwe, Sri Lanka, Pakistan, Bangladesh, West Indies, ये सभी cricket board New Zealand cricket board से ज़्यादा पैसे वाले हैं। न्यूजीलैंड के पास कोई खुद की लीग नहीं है, जैसे हमारे पास आईपीएल है, ऑस्ट्रेलिया के पास बिग बैश है, जो इनको पैसा कमा के दे। 50 लाख की आबादी है यहाँ, क्रिकेट इनका मेन स्पोर्ट नहीं है, ज़्यादा लोग क्रिकेट देखना पसंद नहीं करते। तो ऐसे देश से अगर कोई बैट्समैन निकल के आता है जो वर्ल्ड क्लास प्लेयर्स को कम्पीट कर रहा हो, नए नए रिकॉर्ड्स बना रहा हो टेस्ट क्रिकेट में, तो बिल्कुल वो एक लेजेंड माना जाएगा उस देश में और स्पोर्ट के लिए भी। He is a very good ambassador of the game, अपना 100% देता है हमेशा फील्ड पे। और रही बात जो ट्रोल करते हैं लोग, देखो ठीक है, हक है सबको ट्रोल करने का, लेकिन उससे किसी प्लेयर का मैं कहूँगा क्रेडिबिलिटी नहीं ख़त्म हो जाएगी या उसकी जो लेगेसी है वो नहीं ख़त्म हो जाएगी। Kane Williamson ने 20 साल बाद अपनी टीम को कोई आईसीसी ट्रॉफी जिताई थी वर्ल्ड टेस्ट चैम्पियनशिप में 2021 का फाइनल, और वो था विराट कोहली की टेस्ट टीम के आगे, जो उस टाइम की वर्ल्ड की बेस्ट टीम थी टेस्ट क्रिकेट में। ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में हरा के आई थी। उस टीम में विराट कोहली थे, जसप्रीत बुमराह थे, मोहम्मद शमी थे, फिर रोहित शर्मा, चेतेश्वर पुजारा, अजिंक्य रहाणे। काफ़ी एक्सपीरियंस टीम थी वो कंपेयर टू जो न्यूजीलैंड की टीम थी। ऑन पेपर वो काफ़ी वीक लग रही थी, लेकिन वहाँ विलियमसन ने स्टेप अप किया, एक अच्छी नॉक खेली, दोनों इनिंग्स में अच्छी नॉक खेली और इंडिया को जीतने नहीं दिया, वर्ल्ड टेस्ट चैम्पियनशिप जीते। तो ओवरऑल कहने का मतलब यही है, हर प्लेयर के रिकॉर्ड में आपको कोई ना कोई फ्लॉ मिल जाएगा, चाहे वो डॉन ब्रैडमैन हो, ग्लेन मैग्रा हो, सचिन तेंदुलकर हो, विराट कोहली हो, सबके रिकॉर्ड में कुछ ना कुछ फ्लॉज मिलेंगे जिनको लेके लोग ट्रोल करते रहते हैं, तो उससे किसी की लेगेसी कम नहीं होगी। The same applies to Kane Williamson, he is surely a legend. तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो चैनल लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद।